नमस्कार। बारिश में Digestion खराब या पाचन तंत्र खराब, जी हाँ, आप में से ऐसे लोग जिन्होंने देखा होगा कि भाई गर्मी का मौसम था, मस्त खा रहे थे, आम का रस, दूध दूध सब कुछ खा पी रहे थे, अचानक से बारिश हुई और बारिश होने के बाद पूरा पेट का सिस्टम ही बिगड़ गया। आज ही जैसे एक पेशेंट ने कॉल किया था कि मैं दो रोटी खाता हूँ और मुझे लगता है कि मैंने चार रोटी खाई है, खाना जाता नहीं, खाने के बाद पेट में भारीपन लगता है और जब जब बारिश होती है ये तकलीफ ज़्यादा बढ़ जाती है। अगर आपके साथ भी ऐसा है तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि वो क्यों होता है और उसके लिए क्या उपाय कर सकते हैं। स्वागत है आप सभी का mishraveda में और आज हम बात कर रहे हैं बारिश के मौसम में जो पेट खराब होता है या Digestion बिगड़ जाता है वो क्यों होता है और उसके लिए क्या इलाज कर सकते हैं। सबसे पहली बात, बारिश का जो मौसम होता है आयुर्वेद में छह ऋतुएं बताई गई हैं। छह ऋतु मतलब छह अलग अलग मौसम या अलग अलग सीजन बताए गए हैं, उसमें उन्हीं सीजन्स को संस्कृत में ऋतु बोलते हैं। ठीक, तो वर्षा ऋतु नाम का एक चैप्टर है या फिर ऋतुचर्या नाम का एक चैप्टर है, उसके अंदर वर्षा वर्षा ऋतु नाम का एक टॉपिक आया। तो ये जो वर्षा ऋतु होती है मतलब बारिश का जो मौसम होता है, उसके बारे में आयुर्वेद में ऐसे बोला गया है कि इस मौसम में वायु का प्रकोप होता है। अब वायु का प्रकोप क्या है? देखिए, वात, पित्त, कफ ये तीन चीज़ें हमारे शरीर में होती हैं और चार तरह की अग्नि या पाचन तंत्र होता है। तो जब जब आपके शरीर में वायु अगर ज़्यादा बढ़ेगी तो आपका जो पाचन या अग्नि है वो विषम हो जाएगा। विषम मतलब इरेगुलर हो जाएगा। कभी बहुत भूख लगेगी, कभी नहीं लगेगी, कभी दो तीन रोटी हजम हो जाएगी, कभी केवल पानी की दो घूंट भी हजम नहीं होगी, कभी खुलकर भूख लगेगी, कभी नहीं लगेगी। इसको बोलते हैं विषमता, कि खाने का टाइम, हजम होने का टाइम कुछ फिक्स नहीं होगा। अगर पित्त बढ़ जाएगा तो तीक्ष्ण अग्नि हो जाएगी, बहुत ज़्यादा जोर की भूख लगेगी, हर दो घंटे में कुछ ना कुछ खाने का मन करेगा, अगर नहीं खाएंगे तो पेट में अल्सर, गुस्सा उस्सा ये सब होने लगेगा। कफ ज़्यादा बढ़ जाएगा तो आपकी अग्नि मंद हो जाएगी। मंद मतलब आप देखेंगे कि एक बार खाना खाने के बारह, चौदह, सोलह, अठारह अठारह घंटे तक आपको भूख ही नहीं लगेगी। थोड़ा सा भी खा लिया ऐसे लगेगा वो खाना पेट में पड़ा ही हुआ है और चौबीस चौबीस घंटे तक भूख नहीं लगती, इस तरह की तकलीफ होगी। और अगर ये तीनों दोष बैलेंस है तो उसको सम अग्नि बोलते हैं। सम अग्नि मतलब कि आपको टाइम पे भूख लगेगी, चौबीस घंटे में दो बार भूख लगेगी, दो बार खाना हजम हो जाएगा, प्रॉपर हजम हो जाएगा, इसे सम अग्नि बोलते हैं। तो बारिश के मौसम में हमारे शरीर में वात बढ़ता है। ये वात बढ़ने के कारण जो अपनी अग्नि होती है, जो आपके पेट का डाइजेस्टिव सिस्टम है, डाइजेस्टिव फायर है, वो विषम हो जाता है या इरेगुलर हो जाती है। एक एग्जाम्पल से समझिए, सपोज कि कोई मोमबत्ती जल रही है, ठीक, वो मोमबत्ती को आग के सामने अगर कोई आप पंखा चालू कर दो तो क्या होगा, वो जो मोमबत्ती या फिर जो आपकी कैंडल है उसकी जो आग है वो कैसे होने लगेगी, ऐसे होने लगेगी। और अगर कोई चीज़ आप पका रहे हो तो नहीं पकेगी। सेम आपके पेट के अग्नि के साथ होता है। तो करना क्या है, वायु के कारण ये रोग होता है।
इस मौसम में वात को कंट्रोल करने वाली जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं वो कीजिए और अग्नि को इम्प्रूव करने वाली एक्टिविटी कीजिए। तो अग्नि को इम्प्रूव क्या कर सकती है? आप देखिए, सबसे ज़्यादा जो उपवास आते हैं पूरे साल भर में वो बारिश के मौसम में आते हैं। जैसे कि श्रावण का महीना आता है, कई लोग श्रावण सोमवार का जो वो करते हैं, कई लोग जो जैन हैं वो उनके जो कई सारे उपवास इस मौसम में आते हैं। तो बारिश के मौसम में सबसे पहला रूल जो आपको फॉलो करना चाहिए वो है लंघन। लंघन अर्थात ऐसी कई एक्टिविटीज़ करना जिससे आपकी अग्नि बढ़े, उसी में एक होता है उपवास। तो कोशिश कीजिए कि इस मौसम में अगर आपकी बार बार खाने की आदत है कि सुबह कुछ उठ के अंगूर, बादाम वादाम, अंजीर, मुनक्का खाते हैं, फिर चाय पीते हैं, फिर दोपहर नाश्ता करते हैं, फिर दोपहर का कुछ, शाम को कुछ, रात को कुछ, सोने से पहले कुछ, ऐसे मल्टीपल टाइम ईटिंग है, वो पैटर्न अवॉइड कीजिए। 24 घंटे में केवल दो बार ही खाना खाना चाहिए इस मौसम में। दूसरी चीज़ आपको करना चाहिए, अगर दिन में सोने होने की आपकी आदत है तो वो अवॉइड करना चाहिए, उससे वरना और आपका जो डाइजेस्टिव फायर है वो वीक होगा, ख़राब होगा। तीसरा काम आप कर सकते हैं, इस मौसम में बोला गया है कि स्निग्ध, उष्ण और ऐसी चीज़ें जो खट्टी और नमक वाली होगी वो अपने डाइट में इंट्रोड्यूस कीजिए। जैसे कि बारिश के मौसम में तक्र पीना, जिसे बटर मिल्क बोलते हैं आम बोलचाल की भाषा में, तो तक्र पीना बहुत ही कमाल का चीज़ है। क्यों? क्योंकि जो तक्र होता है, जो बटर मिल्क होता है, दही के अंदर पानी डाल के जो मथते हैं और वो जो पानी निकलता है वो बाय नेचर हल्का होता है, ठीक, और वो अग्नि बढ़ाने में मदद करता है। तो आप क्या कर सकते हैं, दही 100 ग्राम ले लीजिए, उसके अंदर आप चाहिए तो 50 एम एल पानी डाल दो, उसको मथो, उसका मक्खन निकाल लो। अब ये जो आपकी छाछ बनी है, पतला पानी जैसा जो छाछ है, खाना खाते समय बीच में दो दो घूंट इस छाछ को पीना चाहिए। आधा ग्लास की मात्रा या 150 से 200 एम एल तक आप पी सकते हैं। इसी के अंदर आप कुछ औषधियाँ डाल सकते हैं, जैसे कि पिप्पली नाम का एक पाउडर आराम से कहीं भी मिल जाता है, तो दो चुटकी पिप्पली पाउडर डाल सकते हैं, ठीक। या त्रिकटु नाम का पाउडर आराम से मिल जाता है, तो दो चुटकी त्रिकटु का पाउडर, त्रिकटु में सौंठ, काली मिर्च और पिप्पली है वो, और थोड़ा सा सेंधा नमक एक चुटकी डाल के उसको मसाला छाछ जैसा आप करके खा सकते हैं। आपकी Digestion बढ़ाने में बहुत अच्छा मदद करेगा, ठीक। खाना खाने के पहले जो हरड़ होती है वो एक बहुत अच्छा काम करती है। ड्राई है, उष्ण है, गर्म है नेचर में, सौंठ गर्म है नेचर में, और सेंधा नमक, तो हरड़ का पाउडर वन फोर्थ चम्मच, सौंठ दो चुटकी और एक चुटकी सेंधा नमक, ये खाना खाने के पहले आप ले सकते हैं। वो आपके डाइजेस्टिव फायर को, अग्नि को बढ़ाने में मदद करेगी। ये एक उपाय आपके लिए अच्छा होगा। कुछ आयुर्वेदिक आसव अरिष्ट होते हैं जो इस मौसम में पीने के लिए बोले हैं, वो आप नज़दीकी आयुर्वेदिक डॉक्टर को पूछ के कितनी मात्रा में आप वो ले सकते हैं। जैसे कि द्राक्षारिष्ट जैसी जो चीज़ें हैं जो अग्नि बढ़ाने का काम करती हैं, तो वो दो से चार चम्मच खाना खाने के बाद सुबह शाम ले सकते हैं। अश्वगंधारिष्ट जैसी जो चीज़ें हैं या फिर अभयारिष्ट जैसी जो चीज़ें हैं वो पाँच से दस एम एल, जिनको अगर एसिडिटी होती है या फिर नॉर्मल है तो ट्वेंटी एम एल तक ले सकते हैं, ठीक।
और इसके साथ साथ कई चूर्ण मिलते हैं मार्केट में जो अग्नि बढ़ाने में मदद करते हैं, जैसे कि लवण भास्कर चूर्ण, हिंगुवाष्टक चूर्ण। तो इन चूर्ण को आप दो से तीन ग्राम या चौथाई चम्मच मात्रा में थाली में रख लो, एक और खाना खाओ, एक चुटकी ये पाउडर खाओ। ये छोटे मोटे जो नुस्खे हैं सुबह शाम चौबीस घंटे में दो ही बार खाना है, उसके लिए आप अपनी प्रैक्टिस में कर सकते हो। और इसी के साथ वाग्भट जी बोलते हैं कि इस मौसम में आप शोधन जरूर करा के लीजिए। अब ये शोधन क्या है? शोधन मतलब आपके शरीर की क्लीनिंग जरूर करा के लीजिए, या तो वमन या विरेचन में से एक क्लीनिंग कीजिए। और सबसे ज़्यादा वायु बढ़ती है, और हमारे पास भी जितने वात के पेशेंट हैं, मतलब जो शरीर से थोड़े से दुबले पतले हैं, कमज़ोर हैं, या जिनका वेट ही नहीं बढ़ता है, जिनको हवा, एसी, पंखा या बारिश होती है तो तकलीफ बढ़ जाती है, उन सारे लोगों को पाचन की बहुत तकलीफ होती है। ऐसी तकलीफ है अगर आपको, तो आप नज़दीकी जो पंचकर्म सेंटर आपके यहाँ पे होगा, कोई भी आयुर्वेदिक हॉस्पिटल होगा, आयुर्वेद का जो पंचकर्म का सेंटर होगा, वहाँ पे जाके एक तेल की बस्ती होती है, ठीक, या फिर जिसे मात्रा बस्ती कहा जाता है, वो तेल की बस्ती आप ले सकते हैं। वो बहुत अच्छा आपके वायु को कंट्रोल करेगी। और गैसेस होने के कारण पेट में हवा फंसी हुई होना, पेट साफ ना होना या वात का जो प्रकोप हो रहा है उसे कम करेगा। अगर आप नॉर्मल व्यक्ति हैं और साल भर चाहते हैं कि आपका पेट खराब ना हो, पूरे साल भर आपकी वायु के रोग ना हो, तो ऐसे में योग बस्ती नाम का एक ट्रीटमेंट होता है, जिसमें आठ दिन आपको जहाँ से पेट साफ होता है उस जगह से तेल या काढ़े की बस्ती दी जाती है, जिसमें पाँच तेल और तीन काढ़ा होगा। तो एक दिन तेल, एक दिन काढ़ा, एक दिन तेल, एक दिन काढ़ा, एक दिन तेल, एक दिन काढ़ा, इसके बाद तेल तेल, ऐसे करके आठ दिन में वो किया जाता है। वो आप एक प्रैक्टिस करा सकते हैं। और लास्ट में एक अम्लवेतस नाम का पाउडर होता है जो कि बहुत खट्टा होता है। अगर वो अम्लवेतस पाउडर भी खाने के पहले एक चुटकी लिया जाता है तो बहुत अच्छा अग्नि खोलने में मदद करता है। या इस मौसम में जितने भी आप अचार जानते हैं, आम का अचार, आंवले का अचार, नींबू का अचार, कटहल का अचार या जो भी अचार है, वो अपने खाने में ज़रूर रखिए। वो सारे के सारे अचार अग्नि दीपन का काम करते हैं या भूख खुलने में मदद करते हैं। तो इतने सारे उपाय अगर आप करते हैं तो देखेंगे जो आपको पाचन की समस्या हो रही है, गैस, ब्लोटिंग, खाना हजम नहीं हो रहा है, पेट साफ नहीं हो रहा है, इन सारे उपायों से आपको उसमें मदद मिलेगी। ये सारे उपाय आपको अगर बारह या पंद्रह दिन में आराम न दे तो फिर आप जो भी नज़दीकी आयुर्वेद का डॉक्टर होगा उससे कंसल्ट करके लीजिए और उस हिसाब से आप अपनी बीमारी देख के और क्या करना चाहिए वो पूछ लीजिए। जैसे कि हो सकता है कि किसी को फैटी लीवर हो और बारिश में आके और Digestion ख़राब हो गया तो हो सकता है उनको इन औषधियों के अलावा भी और कोई औषधियाँ लगेगी, तो वो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके ले सकते हैं। ये वीडियो कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।